नश्कार में पिंटु शिंग्यादू आप सभी का स्वागत करते हैं टेकनिकल दुनिया में दोस्तों जैसे कि आपको बता है कि यूटूब जो है लगातार आपको एक से बढ़कर एक बढ़िया बढ़िया अपडेट देता है और उसको आप इंप्लेमेंट भी करते हैं और अपने चनल के लिए इस्तिमाल भी करते हैं इस कड़ी में कल मैंने आपको एक अपडेट बताया था और अपडेट ये था कि यूटूब हैंडल जो है वो आपको प्रवाइड कर रहा है जैसे कि आपके Facebook पर कोई user ID होता है Instagram पर user ID होता है या फिर आपका Twitter हैंडल होता है मालेजे मेरा नाप पिंटूशिंग यादो है तो मैंने अगर Twitter पर add rate पिंटूशिंग यादो बनाया है या फिर मैं Instagram पर पिंटूशिंग यादो underscore 2090 ऐसे कुछ भी बनाया है तो इस तरीके का handle आपको जब याद रहता है तो आप कहीं भी किसी को बताते हैं और आप अपना Twitter handle या Instagram handle तमाम चीजे जो आप बताते हैं उसके माध्यम से वो search कर लेता है तकि आप उस चीज से किसी को भी search करवाना है तो आप करवा सकते हैं और उसी तरीके से YouTube ने नया जो launch किया है वो YouTube handle है तो YouTube handle actually में क्या है ये मैं आपको बता दिया कोई भी चीज को आशानी से search किया जा सके और एक unique name generate हो सके that is called YouTube handle अब मैं इसको कैसे enable करना है इसको भी मैंने already बता दिया है तो description में link डाल दूँगा आप जा कर वहां से देख सकते हैं लेकिन आज के वीडियो में आपको बात करने वाला हूँ कि आखिरकार YouTube handle का benefit क्या है इसका फायदा क्या होने वाला है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों पहले नमर के जैसे कि आपको बता ही कि जब आप YouTube channel बनाते हैं तो YouTube search को लाने में काफी जादा difficulty होती है काफी जादा जो है आपको कठिनाईओं का शामना करना पड़ता है उसके लिए आप तमाम tags डालते हैं चैनल's keywords को डालते हैं हलाकि उसको अभी भी डालना है वो ऐसा नहीं कि YouTube channel handle आगया तो उसको छोड़ दो आप आपको जो tags है जो आपका channel keywords है उसको डालना है लेकिन जो YouTube channel handle का नाम decide हो जाएगा और उस चीज के बारे में आपको पता चल जाएगा और उस चीज से आपने YouTube handle को अगर create कर लिया तो लोगों को search करने में आशानी होगी किसी को भी अपना YouTube handle का नाम बताईए जैसे YouTube पडालेगा सबसे पहले priority में उस channel का नाम आजाएगा तो ये searching के point interview से काफी ज़्यादा beneficial है पहले क्या होता था कि channel keywords डालना होता था इसके बाद आपको text डालना होता था और थोड़ा ज़्यादा वीडियो डालने के बाद इंतजार करना पड़ता था तो अब जो हैं इंतजार नहीं करना पड़ेगा अगर आपका unique name है और उसी handle से आप उस पिंटूशिंग यादो का channel बनाया तो पिंटूशिंग यादो के channel से मैंने youtube channel बनाया तो उसका मैंने handle ले लिया अड़िरेट पिंटूशिंग यादो तो यह मेरा unique हो गया अब पिंटूशिंग यादो कोई सर्च करेगे तो मेरा priority में आएगा भले ही उस नाम से कोई और generate जो है जो है कर सकता है लेकिन जो handle होगा उस handle को वो खबिक नहीं कर सकता है तो इससे क्या होगा कि आपका जो content है आपका जो मतलब नाम है आपका जो brand है उसको लोग copy करेंगे तो उसका benefit उनको नहीं मिलेगा वलकि उसका benefit आपको ही मिलने वाला है तो यह भी आपको काफी ज जाद आशानी होगी इसके लावा जो है आपको पता ही होगा कि मैंने कल बताया था कि जो यूटूब जो लांच कर रहा है है उसमें आप किसी को community करके या फिर चोट्स में टेग कर सकते हैं या फिर यूटूब कॉमेंट्स में उसको अडिबेट लगा के उस particular ब्यकति के हैंडल को आप चोवे टेग कर सकते हैं तो इसले क्या होगा कि यूटूब पर अगर आपको कमेंटी पोस्ट सर्च करना है या फिर आपको स्वाइदा मुझे जहां तक है और यह अगर आपको इस्तेमाल करते हैं तो अब इसलिए आपके चैनल में भी ग्रोव होने का संभावना ज्यादा होगी प् और उस ब्रैंड पर कोई और अधिकार नहीं जमा सकता है तो छोड़ा सा अपडेट है मुझे लगा कि आप सभी को इसका बैनेफिट बताना चाहिए तो यह अपडेट कैसा लगा कमेंट बोक्स में बताइए और क्या सच में जो एक यूटूब हैंडल है वो सच में आपको यह फाइदा दे रहा है यह अपने पर दिक्रिया हमें कमेंट बोक्स मुझे है जाने बादे